दोस्तों, प्याज का इस्तेमाल तो ज़्यादातर सभी लोग करते हैं, मगर इसके पूरे फ़ायदे का इल्म बहुत ही कम लोगों को होता है। दोस्तों, सुर्ख प्याज जो होती है, जो हम कॉमनली अपने रोज़ाना खाने में इस्तेमाल करते हैं, उससे ज़्यादा जो फ़ायदेमंद प्याज होती है वो होती है सफ़ेद प्याज। मार्केट में अगर आपको सफ़ेद प्याज मिल जाए तो आप एक किलो प्याज कम से कम अपने घर ले आएँ, क्योंकि आज उसी के मुतालिक आपको एक खीर बनाना सिखाऊंगा जिसको हम कहते हैं प्याज की खीर। तो प्याज की खीर बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले इनका ऊपरी छिलका उतार कर बारीक काट लेना है और इसको दूध में डालकर खीर के जैसे खीर बनती है उसी तरह से पकाना है। मीठे के लिए आप इसमें शहद मिला सकते हैं या फिर देसी शक्कर जो होती है वो आपको इसमें मिला लेनी है। चल चम्मच इसमें चलाते रहना है जैसे कि खीर पक रही हो। और जब ये थोड़ा गाढ़ा हो जाए, खीर के तरह दिखने लगे, तो इसको आपको चूल्हे से उतार लेना है। इसका इस्तेमाल आपको एक प्याला खीर रोज़ाना सुबह बतौर नाश्ता इसको इस्तेमाल करना है। मतलब सुबह नाश्ते में आप इसको इस्तेमाल करें, चाहे और कुछ खाएं या ना खाएं, लेकिन एक प्याला ये खीर खा लें। ठीक है दोस्तों, इसके कुछ ही दिन के इस्तेमाल से आप देखेंगे कि आपका जो स्टैमिना है वो भी बढ़ेगा, आपकी टाइमिंग भी बढ़ेगी, आपका सेक्सुअल पावर भी बढ़ेगा, इरेक्शन में बहुत मज़ा आएगा, स्पर्म की क्वालिटी भी बढ़ेगी, क्वांटिटी भी बढ़ेगी और सीमन की क्वालिटी तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी। क्योंकि प्याज जो है एक बहुत ही अच्छा रोल अदा करती है हमारे सेक्सुअल पावर को इंक्रीज़ करने में।
इस बारे में ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो आप मुझे दिए हुए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं।